हेलो फ्रेंड, मैं हूं Tabish खान। आप देख रहे हैं हमारा channel skill India with Tabish. आज मैं आपके लिए लेके आया हूं ऐसे टॉपिक पर वीडियो जिसमें हम बात करेंगे hr recruiter का क्या काम होता है। यहां पर मैं आपको बताऊंगा एक कंपनी के अंदर hr recruiter की क्या जॉब ड्यूटीज एंड responsibilities होती है, इन सब के बारे में बात करेंगे इस वीडियो के अंदर पूरा डिटेल में फ्रेंड। तो फ्रेंड आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जाके सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाइएगा ताकि इसी तरीके के जितने हम नए नए वीडियो लेके आ रहे हैं उन सबके नोटिफिकेशन आप तक पहले से पहले पहुंच सकें। साथ ही साथ फ्रेंड एक रिक्वेस्ट और करना चाहूंगा, इस वीडियो को पूरा देखिएगा, बीच में स्किप मत कीजिएगा क्योंकि आगे चल के ये बहुत ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है। चलिए फ्रेंड देर ना करते हुए अपने वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड अब हम यहाँ पे बात करते हैं hr recruiter के बारे में। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा, जैसे कि आपको नाम से ही समझ में आ रहा होगा कि hr recruiter का क्या काम होता है। hr recruiter का काम होता है रिक्रूटमेंट का, ठीक है। यहाँ पर उनको जो है रिक्रूटमेंट करना होता है। तो hr manager जो होता है वो जो रिक्रूटमेंट प्लान होता है, ठीक है, उसको जो है hr recruiter को दे देते हैं। hr recruiter फिर उसमें ये देखते हैं कि कितनी वैकेंसी है, ठीक है, उस वैकेंसी के लिए क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, कितना एक्सपीरियंस होना चाहिए, या फिर फ्रेशर कैंडिडेट वहां पर मांगे गए हैं, ठीक है, इस चीज को चेक करते हैं, ठीक है। ये सब चेक करने के बाद फिर देखते हैं कि कितना सैलरी पैकेज वो प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है, किस तरीके से जो है इंटरव्यू होना है, उसमें कितने राउंड इंटरव्यू के होंगे, ठीक है, इस चीज को चेक करते हैं, ठीक है। ये सब चेक करने के बाद जब वो सब सही है समझ लेते हैं, फिर उसके बाद जो है उनका काम होता है कि उसको डिफरेंट तरीके की जो वेबसाइट है या फिर जॉब पोर्टल है, ठीक है, या न्यूज़पेपर है, उसके थ्रू उसका एडवर्टाइजमेंट देना, ठीक है। फिर जब वो एडवर्टाइजमेंट दिया जाता है, फिर वो कैंडिडेट जो है अप्लाई करते हैं, उसमें से शॉर्टलिस्ट किया जाता है। शॉर्टलिस्ट करने के बाद में फिर जब वो कैंडिडेट जो है इंटरव्यू देने के लिए आते हैं, इंटरव्यू देने के बाद जब उनका सिलेक्शन हो जाता है, ठीक है, जब वो जॉब पे आ जाते हैं, तब hr recruiter का काम जो है वो कंप्लीट होता है। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा फ्रेंड कि जो hr recruiter होता है वो एक कंपनी के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होता है, इसका जो है बहुत ज्यादा जरूरी वर्क होता है। फ्रेंड यहाँ पर मैं आपको एक बात और क्लियर करना चाहूंगा, जो hr recruiter होता है, ठीक है, उसका जो काम होता है, ठीक है, वो रिक्रूटमेंट से रिलेटेड तो होता है, लेकिन कभी कभी जो है उनको अदर काम भी करने होते हैं जो एचआर के सपोर्ट के काम होते हैं। जैसे एचआर का जो पेरोल मैनेजमेंट होता है उसमें भी उनको वर्क करना होता है, ठीक है, परफॉर्मेंस अप्राइजल से रिलेटेड भी वर्क करना होता है, ठीक है, एचआर एग्जीक्यूटिव के साथ में मिलकर काम करना होता है। तो डिफरेंट तरीके के कंपनीज के अंदर एचआर मैनेजमेंट से रिलेटेड जो अदर वर्क होते हैं वो भी उनको करना होते हैं। क्योंकि यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा किसी भी कंपनीज के अंदर रोजाना या फिर डेली जो है रिक्रूटमेंट नहीं होता है, ठीक है। रिक्रूटमेंट का एक टाइम होता है जब उनको जो है कैंडिडेट की जरूरत होती है, ठीक है, तब वो वैकेंसी वहां पर निकालते हैं, तब रिक्रूटमेंट का काम होता है, ठीक है। तो जो hr recruiter है, ठीक है, वो अगर जो है रिक्रूटमेंट के टाइम पे ही उनको काम दिया जाए ऐसा बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि फिर उसके बाद जो है जब रिक्रूटमेंट का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाए फिर उसके बाद वह क्या काम करेंगे। तो इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है यहाँ पर कि उनको जो है अदर काम भी देना, ठीक है। जो hr recruiter होता है उसका मेन जो काम होता है वो रिक्रूटमेंट का होता है। फिर उसके बाद में जब रिक्रूटमेंट की प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है फिर वो एचआर के साथ में सपोर्ट में भी काम करते हैं, ठीक है। अदर टाइप के जो एचआर मैनेजमेंट से रिलेटेड वर्क होते हैं वो भी वह करते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि hr recruiter जो होता है उसका मेन वर्क जो होता है वो रिक्रूटमेंट का होता है। जब रिक्रूटमेंट की प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है फिर उसके बाद वो अदर वर्क भी करते हैं। फ्रेंड, अब हम यहाँ पे बात करेंगे कि hr recruiter की क्या जॉब ड्यूटीज एंड responsibilities होती है। तो फ्रेंड, आगे बढ़ने से पहले यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आप जानना चाहते हैं कि एचआर मैनेजर्स का क्या काम होता है तो इसके ऊपर मैंने पहले से सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है। आपको जो है सिंपली आई बटन के ऊपर जाना और जाके उस वीडियो को आप देख सकते हैं, जिससे कि आपकी इंफॉर्मेशन इंक्रीज हो। इसके बाद में हम बात करते हैं कि hr recruiter के क्या जॉब ड्यूटीज एंड responsibilities होती है। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो एचआर मैनेजर्स होता है, ठीक है, वो जॉब पोस्ट तैयार करता है, ठीक है, उसका प्लान तैयार करता है। प्लान तैयार करने के बाद में जो hr recruiter होते हैं उनको दे दिया जाता है। hr recruiter यहाँ पर ये देखते हैं कि कितनी कंपनीज के अंदर वैकेंसी है, उसमें क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई, किस टाइप के कैंडिडेट मांगे गए, उनके पास जो है क्या स्किल्स होनी चाहिए, ठीक है, वह कैंडिडेट फ्रेशर होना चाहिए या फिर एक्सपीरियंस होने चाहिए, ठीक है, क्या जॉब लोकेशन क्या है, ठीक है, कितना सैलरी पैकेज वो प्रोवाइड कर रहा है, ये सारी चीजें जो है वो अच्छे से देख लेते हैं, समझ लेते हैं। फिर उसके बाद जो है उनकी जो नेक्स्ट प्रोसेस होता है उसके ऊपर वो वर्क करते हैं। फ्रेंड, जो जॉब डिस्क्रिप्शन से रिलेटेड जो पूरा पोस्ट होता है, ठीक है, फिर उसको जो है जो hr recruiter होता है वो जो न्यूज लेटर्स होते हैं या फिर हम कह सकते हैं न्यूज़ पेपर्स हैं या फिर वेबसाइट हैं डिफरेंट तरीके की जॉब से रिलेटेड, ठीक है, या जॉब पोर्टल्स हैं, ठीक है, उसके ऊपर उस पोस्ट को जो है सेंड कर दिया जाता है या फिर वहां पर वो एडवर्टाइजमेंट निकलवा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, जो hr recruiter होता है वो न्यूज़पेपर में एडवर्टाइजमेंट देते हैं, ठीक है, डिफरेंट तरीके की नौकरी की जो वेबसाइट है, जॉब वेबसाइट है, ठीक है, उसके ऊपर उसका ऐड देते हैं, जॉब पोर्टल पर ऐड देते हैं। इसलिए ऐड देते हैं कि जो कैंडिडेट है, ठीक है, उन तक उस वैकेंसी की जो इंफॉर्मेशन है वो पहुंच सके, ठीक है, जिससे कि वो आसानी से अप्लाई कर सकें, ठीक है। तो जो जॉब पोस्ट होता है, ठीक है, वो न्यूज़ पेपर में डलवाया जाता है, जो जॉब पोर्टल्स हैं उस पर पोस्ट किया जाता है और डिफरेंट तरीके के आजकल आप देख रहे हैं सोशल साइट्स हैं, ठीक है, सोशल मीडिया साइट्स के ऊपर भी इस तरीके के जॉब पोस्ट जो होते हैं वो डाले जाते हैं, ठीक है, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट तक जो है उसकी जो जॉब है, ठीक है, कंपनी के अंदर जो जॉब निकली उसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो वहां तक पहुंच सके, ठीक है, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट उस जॉब के लिए अप्लाई कर सके। जब वो जॉब पोस्ट दे दिया जाता है, ठीक है, फिर कैंडिडेट जो है उस जॉब पोस्ट को देखते हैं, ठीक है, फिर उसके हिसाब से जो है जो उसमें एड्रेस दिया होता है, ईमेल एड्रेस या फिर कॉन्टैक्ट नंबर दिया होता है, ठीक है, तो उसके ऊपर क्या होता है वो जो जॉब होती है, ठीक है, उसके लिए वो अप्लाई करते हैं, ठीक है, अपना सीवी सेंड करते हैं या फिर अपना सीवी पोस्ट करते हैं, ठीक है, या जो है कॉन्टैक्ट के थ्रू बात करते हैं, ठीक है, फिर उसके बाद अपना सीवी सेंड करते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा जो सीवी होता है, ठीक है, सीवी को जो है अच्छे से रिज्यूमे को अच्छे से देखने के बाद उसके अंदर जो जो चीजें हैं, ठीक है, जो जो कंपनी को जो है एक्सपीरियंस चाहिए, स्किल चाहिए, ठीक है, जो कंपनी को चीजें चाहिए है, ठीक है, वो चीजें जो है कैंडिडेट के अंदर है या फिर नहीं है, जो उसके सीवी या रिज्यूमे को अच्छे से पढ़ते हैं। पढ़ने के बाद ये देखते हैं कि जो कैंडिडेट के अंदर स्किल्स हैं, एक्सपीरियंस है, ठीक है, जो उसकी क्वालिफिकेशन है, क्या वो हमारी जॉब पोस्ट जो निकली है उससे मैच खाती है, ठीक है, अगर उससे मैच खाती है तो उस टाइप के जो सीवी होते हैं या रिज्यूमे होते हैं उनको वो शॉर्टलिस्ट कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा शॉर्टलिस्ट करने के बाद फिर वो जो है इंटरव्यू शेड्यूल करते हैं, ठीक है। इंटरव्यू शेड्यूल के लिए जो है वो जो कैंडिडेट्स हैं, ठीक है, उनसे कॉल के थ्रू कांटेक्ट करते हैं, मेल के थ्रू कांटेक्ट करते हैं, ठीक है, तो उनको इंटरव्यू के लिए वो बुलाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा जो hr recruiter होता है, ठीक है, उसका शुरू से लेकर लास्ट तक काम रहता है जब तक के कैंडिडेट का सिलेक्शन ना हो जाए। तो यहाँ पर जो है जो जॉब पोस्ट होती है, ठीक है, उसको निकलवाने के इनका काम होता है, फिर सीवी को शॉर्टलिस्ट करने का इनका काम होता है, फिर उसके बाद कैंडिडेट से कांटेक्ट करने का भी इनका काम होता है, फिर उसके बाद जो इंटरव्यू शेड्यूल बनाते हैं, राउंड में इंटरव्यू होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो कैंडिडेट्स होते हैं, ठीक है, उनका जो जीडी होता है, ठीक है, ग्रुप डिस्कशन करवाना भी जो है hr recruiter का मेन काम होता है, ठीक है। जितने भी कैंडिडेट्स आ रहे हैं, ठीक है, उनका कितने राउंड में इंटरव्यू होना है, ठीक है, एक राउंड में इंटरव्यू होना है, दो राउंड में होना है, तीन राउंड में होना है या फिर चार राउंड में होना है, जितने भी राउंड में इंटरव्यू होना है, ठीक है, उनका इंटरव्यू करवाना भी यहाँ पर जो है hr recruiter का काम होता है। तो यहाँ पर जैसे कि मान लीजिए जो पहला राउंड हुआ उसके अंदर जीडी हुआ, ठीक है, जीडी में किस टाइप के जो है टॉपिक्स होंगे, ठीक है, किसके ऊपर ग्रुप डिस्कशन होगा, कितने लोग जीडी में जो है वहाँ पे पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इस सबका प्लान भी बनाना, इसका जो है पूरा फॉर्मेट बनाना भी यहाँ पर hr recruiter का काम होता है कि किस तरीके से उनको जीडी करवाना है, ठीक है। फिर जीडी के बाद में जो है रिटन टेस्ट किस तरीके से होगा, ठीक है, उस रिटन टेस्ट में कहीं पे चीटिंग ना हो, ठीक है, इस सब का ध्यान रखना, ठीक है। रिटन टेस्ट में कौन कौन सी चीज़ों की जरूरत होगी उसका जो है सारी चीज़ों का अरेंजमेंट करना भी यहाँ पर hr recruiter का काम होता है। साथ ही साथ जो है फिर उसके बाद जब वो उस टेस्ट को क्लियर कर लेते हैं, फिर उसके बाद में उनका टेक्निकल राउंड करवाया जाता है। टेक्निकल राउंड के बाद में फिर उनका पर्सनल इंटरव्यू होता है, ठीक है। पर्सनल इंटरव्यू जो होता है वो hr managers लेते हैं, ठीक है। पर्सनल इंटरव्यू के बाद फिर उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद में उनको ट्रेनिंग भी प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा जो ट्रेनिंग से रिलेटेड जो भी चीजें होती हैं, ठीक है, उनको ट्रेनिंग कैसे प्रोवाइड करना है, ठीक है, ट्रेनिंग के अंदर क्या क्या टॉपिक्स होंगे, उनको किस तरीके से कवर करना है, ठीक है, उनको किस तरीके से समझाना है, किस तरीके से उनको ट्रेनिंग देना है, ये hr recruiter का काम होता है, ठीक है। फिर वो जब ट्रेनिंग कंप्लीट कर लेते हैं, फिर वो जब जॉब पे चले जाते हैं, ठीक है, तो उसके बाद में जो जॉब एड निकाले गए थे, ठीक है, जो जॉब पोस्ट निकाले गए थे उसको जो है क्लोज करवाना, न्यूज़पेपर में क्लोज करवाना, ठीक है, या फिर उसके ऊपर एक्सपायरी लिखवा देना, ये भी जो है इनका प्रमुख काम होता है। फिर जब ये सारे काम जो है कंप्लीट हो जाते हैं, ठीक है, जो जॉब पोस्ट दिए थे, ठीक है, उसको क्लोज करवा दिया और जो कैंडिडेट थे, जो न्यू कैंडिडेट हायर किए गए थे, ठीक है, वो जो है अच्छे से जॉब पर पहुंच गए, अपना काम करने लगे। तो यहाँ पर क्या होता है कि जो hr recruiter होता है उसका काम कंप्लीट हो जाता है। तो फ्रेंड मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा यही काम होता है hr recruiter का एक कंपनीज के अंदर। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा जब hr recruiter का जो है रिक्रूटमेंट से रिलेटेड काम कंप्लीट हो जाता है, फिर वो एचआर सपोर्ट में काम करते हैं, ठीक है।
HR executive के साथ में काम करते हैं, उनकी टीम में मिलकर काम करते हैं, ठीक है। HR manager के साथ में काम करते हैं, सैलरी से रिलेटेड काम करते हैं और भी अदर तरीके के HR मैनेजमेंट से रिलेटेड जो काम होते हैं उसमें वो सपोर्ट करते हैं। तो उसके बाद जब कंपनी के अंदर न्यू हायरिंग होती है फिर उसमें भी वह लग के काम करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा जो HR recruiter होता है उसका मेन काम होता है रिक्रूटमेंट का। जब रिक्रूटमेंट की प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है, उसका काम कंप्लीट हो जाता है, फिर वो HR managers के साथ में सपोर्ट में भी काम करते हैं। फ्रेंड, उम्मीद करता हूं कि जो जानकारी मैंने आपको इस वीडियो के अंदर दी वो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लग रहा है, इसी तरीके का और वीडियो देखना चाहते हैं, सिंपली हमारे चैनल के साथ में जुड़े रहिए। और हमारे वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो प्लीज लाइक कर लीजिए, शेयर जरूर कीजिएगा अपने फ्रेंड के साथ और कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा आपको हमारा वीडियो कैसा लगा। Thank for watching my video.